दोस्तों, मास महाराजा अजय देवगन की मूवी यानी कि नाम क्या बॉक्स ऑफिस में कर पाएगी नाम, क्योंकि एडवांस बुकिंग खुल चुके हैं भाई। साथ ही साथ सलमान खान, शाहरुख खान, राकेश रोशन की दोस्तों all time blockbuster Karan Arjun part two का भी एडवांस खुल चुका है। दोनों ही मूवी कल बॉक्स ऑफिस में दोस्तों दस्तक दे रही हैं। ऐसे में इन दोनों ही मूवी का दोस्तों बजट, कुछ लोग कहेंगे कि क्या बजट भाई, ये तो पुरानी मूवी को दोबारा रिलीज़ किया जा रहा है, लेकिन नहीं भाई, प्रमोशन वगैरह में पैसा लगता है। तो करण अर्जुन को रिलीज़ करने में गाइस राकेश रोशन को कितने पैसे खर्च कर रहे पड़ रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे नाम को, मतलब नाम का नाम रोशन करने के लिए यहाँ पे कह सकते हैं कि कितने पैसे खर्च कर रहे हैं। यहाँ पे जो गाइस बजट कितना है यहाँ पे नाम मूवी का। तो इंटरेस्टिंग वीडियो है, कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही हर वीडियो मिलते रहें। देखो भाई, ये बात आप लोगों को पता ही होगा कि नाम जो मूवी है ये कहीं ना कहीं पंद्रह बीस साल से भी ऊपर पुरानी मूवी है। मतलब ये मूवी अटक गई थी। अनीस बाज़मी जो कि अभी रिसेंटली में ही अपनी भूल भुलैया पार्ट थ्री के जो सक्सेस है उसको एंजॉय करते हुए दिखाई दिए, और इस मूवी के बारे में गाइज कुछ खासा बातचीत नहीं कर रहे क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत पुरानी मूवी है, उनको खुद यकीन नहीं है कि लोग आएंगे या नहीं आएंगे। लेकिन गाइज यहाँ पे अगर मूवी इंटरेस्टिंग निकली, यहाँ पे अगर मूवी का कंटेंट अच्छा हुआ तो लोग जा सकते हैं, क्योंकि हमने देखा कि कहीं ना कहीं री रिलीज़ मूवीज़ को लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं आजकल। अभी रिसेंटली में ही वीर ज़रा कुछ लिमिटेड स्क्रीन में ही दोस्तों रिलीज़ हुई और देखते ही देखते गाइस लोगों ने छप्पड़ फाड़ के कमाई करवाई। आपने देखा इससे पहले भी डी डी एल जे हो गई या फिर कहो ना प्यार या फिर गाइस यहाँ पे तुम्बाड़, हाँ थोड़ी नई मूवी थी वो, लेकिन उस मूवी ने तो भाई रिकॉर्ड ज़बरदस्त दोस्तों दर्ज किए। कुछ तीस करोड़ से ऊपर की कमाई सेकंड अटैम्प्ट में दोस्तों उस मूवी ने हासिल किया। तो री रिलीज़ का गाइस यहाँ पे दौर चल रहा है। कुछ लोग बोलेंगे भाई नाम री रिलीज़ नहीं हो रही, एक्सक्लूसिव रिलीज़ है, तो भाई इसका क्या फ़ायदा मिलेगा क्या? यहाँ पे दोस्तों ये जो मूवी है, हाँ, जो अभी रिसेंटली में ही आई थी अजय देवगन तब्बू की मूवी और में कहाँ दम था, उससे ज़्यादा कमाएगी या नहीं? क्योंकि उस मूवी का जहाँ तक गाइज मुझे याद है कुछ दम घुट गया था भाई साहब बीस करोड़ के अंदर ही। तो बात करेंगे सीन सिनारियो, यहाँ पे इंटरेस्ट चेक करेंगे, तो कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं नाम मूवी का, क्योंकि नाम एक्सक्लूसिव वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है दोस्तों कल। बाकी गाइस यहाँ पे अगर हम लोग स्क्रीन की बात करें तो देखो भाई I am surprise, यहाँ पे जो एक्सक्लूसिव रिलीज हो रही है वर्ल्ड वाइड, यानी कि नाम पहली बार रिलीज हुई, ऐसा पहले कोई इसकी स्क्रीनिंग नहीं हुई है। इससे ज़्यादा शोज दोस्तों यहाँ पे करण अर्जुन के पास है, मानोगे आप लोग? मैं यहाँ पे पहले नाम से ही शुरुआत करता हूँ कि इसके पास कितने शोज हैं। तो वीडियो को लाइक दोस्तों ज़रूर कर लें ताकि आपको इसके अपडेट मिलते रहें। तो देखो भाई यहाँ अगर हम लोग मुंबई से ही शुरुआत करते हैं तो कुछ सत्ताईस अट्ठाईस शोज़ फिलहाल दोस्तों मुझे, मुझे अपने आंखों से देखने को मिल रहे हैं कि इतने शोज़ खोल दिए गए हैं। मैं यहाँ पे कुछ आपको स्क्रीन भी दिखाना, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखाना चाहता हूँ। हालांकि ऐसा है कि कुछ जगह यहाँ फीलिंग फास्ट भी देखने को मिल रहा है। बाकी दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे चेक करें कि मुंबई के बाद दिल्ली एनसीआर में और कोलकाता वगैरह में दोस्तों किस तरीके की बुकिंग है, पर कोलकाता से शुरुआत करते हैं तो कोलकाता में दोस्तों यहाँ पे सिर्फ चार शोज़ हैं। अगर हम लोग दिल्ली एनसीआर की बात करते हैं, दिल्ली एनसीआर में कितने शोज़ हैं नाम मूवी के, तो मुझे गाइज़ कुछ यहाँ पे नब्बे शोज़ देखने को मिल रहे हैं, यानी कि गाइज़ बहुत अच्छे शोज़ हैं, इवन मुंबई से तो बहुत ज़्यादा हैं।
अगर हम लोग बात करते हैं अहमदाबाद, क्योंकि भाई अपने मास महाराजा के फैंस वहाँ भी बहुत हैं, तो इसके गाइस अगर वहाँ शोज़ की अगर हम लोग बात करें तो कुछ 25 शोज़ खोल दिए गए हैं। जयपुर की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो कुछ 10 शोज़ है जयपुर में। अगर हम लोग लखनऊ की बात करते हैं तो भाई नाम मूवी के दोस्तों कुछ 17 शोज़ हैं। तो कुछ इस तरीके के गाइस यहाँ पे नाम मूवी के शोज़ खोल दिए गए हैं। मतलब अगर आप लोग टोटल शोज़ देखोगे तो मुझे लगता है कि 250-300 करीब तो शोज़ होंगे पूरे देश देश भर में। इवन 500 भी हो सकते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे शहर हैं जिसकी रिपोर्ट हमारे पास नहीं है। अगर आपको देखना है तो आप लोग जाके देख सकते हो बुक माई शो में। लेकिन इतने शोज़ से ये मूवी क्या कर सकती है? तो गाइस देखो यहाँ पे पहले मैं बजट के बारे में बात करना चाहता हूँ। देखो भाई, इस मूवी को जब बनाया गया होगा तो मूवी का बजट ज़्यादा नहीं होगा उस वक्त, मे बी शायद 2004, 2003 या फिर उससे भी पहले। तो गाइस इस मूवी को बनाने में उस वक्त लगभग 10 करोड़ तो खर्चा हुआ ही होगा। इवन अगर 7-8 करोड़ भी खर्चा हुआ होगा तो मुझे लगता है कि अच्छा खासा खर्चा हुआ है, क्योंकि उस वक्त पैसों की काफ़ी मतलब या वैल्यू थी उस वक्त। तो यहाँ पे अगर ये लोग री रिलीज़ कर रहे हैं, यहाँ पे प्रमोशन वगैरह कर रहे हैं, प्रेस यहाँ पे शो करवा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि कम से कम 5 करोड़ और एक्स्ट्रा दोस्तों खर्चा हो गया इनका। जगह ना मूवी को प्रमोट वगैरह करने में 5 करोड़ और खर्चा हो गया, यानी कि 15 करोड़। अगर इस मूवी को हिट होना है तो भाई साहब 15 करोड़ से एक रुपये भी ऊपर ले आओ। जगह इस क्या ये मूवी 15 करोड़ कर पाएगी? आपको क्या लगता है? क्योंकि यहाँ पे आजकल री रिलीज़ का फैशन चल रहा है, कई मूवी अच्छे खासे कलेक्शन कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे शोज़ दोस्तों कम है, जो एक खतरे का घंटी है। क्योंकि अगर इसके पास शोज़ दिल्ली में 250 होते, मुंबई में 300 होते, ऐसे ऐसे शोज़ होते तो ये ज़रूर ही 3 करोड़ 2.5 करोड़ की ओपनिंग ले लेती। लेकिन गाइज फिलहाल मैं आपको साफ तौर पे कहना चाहता हूँ कि ऐसा मत समझना कि औरों में कहाँ दम था के बराबर ये एडवांस मतलब कलेक्शन कर लेगी। मुझे लग रहा है कि ये मूवी कुछ 40-50 लाख रुपए कर सकती है फिलहाल। हालांकि कुछ लोगों के नज़र में ये भी बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन कोई बात नहीं, देखते हैं क्या होता है। क्या पता मूवी के रिव्यूज़ बहुत अच्छे आ जाएं और फिर लोग थिएटर चले जाएं, क्योंकि अभी कोविड से पहले, कोविड बोल रहा हूँ दोस्तों, ये जो पुष्पा है ये किसी आ, मतलब गाइस कयामत से कम नहीं है, उससे पहले की शांति है। तो 15 दिन तक कमा लो जितना कमाना है जिस मूवी को। मुझे लगता है कि एक मूवी को आना था, आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे सब डर गए पुष्पा से। कोई बात नहीं गाइस, यहाँ पे शायद नाम नाम कमा जाए, लेकिन फिलहाल दोस्तों यहाँ पे एडवांस इसके कोई खासा नहीं हुए हैं, हालांकि शोज़ खोल दिए गए हैं। यही चीज़ दोस्तों, यही चीज़ अगर हम लोग री रिलीज़ हो रही और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में भाई यहाँ पे राकेश रोशन, करण अर्जुन की दोस्तों बात करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले कोलकाता से शुरुआत करते हैं, क्योंकि शाहरुख खान के फैंस वहाँ बहुत ज़्यादा हैं, शाहरुख और सलमान खान के। तो गाइज कुछ 35 शोज़ कोलकाता में री रिलीज़ होने के बाद करण अर्जुन दोस्तों ले चुकी है। अगर हम लोग माया नगरी मुंबई की बात करते हैं तो भाई 110 शोज़ ज़्यादा हैं, मतलब कहाँ 28-27 शोज़ दोस्तों नाम का और कहाँ ये 3 गुना ज़्यादा है। दिल्ली एनसीआर की बात करते हैं तो गाइज ग्रांड रिलीज़ को किया जा रहा है और कम से कम दिल्ली में तो भाई साहब इसके पास 200 के करीब शोज़ हैं। दोस्तों आप लोग मानोगे 200 शोज़।
भाई ये कोई आम नंबर नहीं होता गाइस, 200 शोज कोई बच्चों का खेल शोज नहीं है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा शोज हैं। पुणे की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो पुणे में अकेले कुछ 40 गाइस शोज खोल दिए गए हैं। जयपुर की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो जयपुर में तो कुछ जगह मुझे फीलिंग फास्ट के बोर्ड भी देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पारस सिनेमा, जोरावर सिंह गेट, जयपुर में दोस्तों आप लोगों को मैं नज़ारे दिखाना चाहता हूँ। तो ये देख सकते हो फीलिंग फास्ट हाउसफुल के बोर्ड भी देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग अहमदाबाद में बात करें कितने शोज़ हैं इसके, तो भाई अहमदाबाद में कुछ 50 गाइस शोज़ खोल दिए गए हैं। लखनऊ की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं करण अर्जुन के, करण अर्जुन के गाइस तो 35 शोज़ हैं। तो यहाँ पे नाम से ज़्यादा शोज़ हैं इसके पास, करण अर्जुन के पास। हालांकि कुछ लोग मेरे से रिपोर्ट मांग रहे हैं कि भाई किस तरीके के एडवांस हो गए हैं, एडवांस क्या कर रहे हैं। तो देखो भाई ये मूवी री रिलीज़ है, इनको अगर सेम डे भी लोग जाते हैं तो देखने तो भाई टिकट मिल जाएगा, ऐसा कोई हो हल्ला नहीं होता। एडवांस का मतलब ये होता है कि बहुत ज़्यादा गाइज यहाँ पे टिकट सोल्ड आउट हो रहे हैं और लोगों को सीट ना मिले इसलिए वो एडवांस करते हैं। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पे मुझे लगता है कि करण अर्जुन नाम से ज़्यादा गाइज नाम कमाएगी, शोज़ ज़्यादा हैं, यहाँ पे फीलिंग फास्ट के बोर्ड भी देखने को मिल रहे हैं। देखते हैं कि कल क्या होता है, लेकिन यहाँ कल मैं दोनों मूवी को दोस्तों देखने की ज़रूर कोशिश करूँगा। नाम का तो रिव्यू आपको ज़रूर ही मिलेगा। तो गाइस फिलहाल आप लोग कह सकते हो कि दोनों को डिसेंट शोज़ मिले हैं, लेकिन करण अर्जुन ने दोस्तों ज़्यादा शोज़ लेके मुझे लगता है कि एक इतिहास रच दिया, क्योंकि इस तरीके री रिलीज होने के बाद दोस्तों इतनी पुरानी मूवी इतने शोज़ नहीं लेती। तो राकेश रोशन देखते हैं कि गाइस किस तरीके का कमाल करते हैं री रिलीज़ करने के बाद। क्या मूवी ये 5-10 करोड़ कमाएगी या नहीं, 5 करोड़ भी कमाती है तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। बताओ क्या है कहना। और लोग बोल रहे हैं कि इसको प्रमोशन करने में कितना पैसा लगा करण अर्जुन को। करण अर्जुन को ज़्यादा नहीं लगा होगा, मे बी शायद करोड़ या 2 करोड़ में ही दोस्तों यहाँ पर काम हो गया है करण अर्जुन का। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।